नफरत नफरत हो जाएगी तुझे अपने ही किरदार से, अगर मैं तेरे ही अंदाज में तुझसे बात करूं। नमस्कार, आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने Chetna Manch पर, और आप इस समय देख रहे हैं अपना प्रिय कार्यक्रम मंथन। आज हम मंथन में बात करेंगे एक नौटंकीबाज महिला की। जी हां, एक ऐसी महिला जिसने केवल हमारे पूरे देश में नफरत के बड़े-बड़े पौधे ही नहीं रोप दिए हैं, बल्कि पूरी दुनिया में, दुनिया के हर कोने में हमारी भारी फजीहत करा दी है, देश को शर्मसार कराने का काम किया है। अब तक आप समझ गए होंगे मैं किस महिला की बात कर रहा हूं। जी हां, मैं बात कर रहा हूं नौटंकीबाज महिला नूपुर शर्मा की। अब तक तो आप जान ही चुके हैं कि ये नूपुर शर्मा है कौन। आइए थोड़ा सा और जान लीजिए। नूपुर शर्मा कुछ दिन पहले तक दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा करने वाली भारतीय जनता पार्टी की प्रवक्ता थी। इनका जन्म 23 अप्रैल 1985 को नई दिल्ली में हुआ था। यानी ये मोहतरमा मात्र 37 साल की हैं और इतनी कम उम्र में इतनी सुर्खियां बटोर डाली हैं कि करोड़ों रुपए खर्च करके भी तमाम चैनल्स को इतनी टीआरपी और इतनी व्यूअरशिप नहीं मिलती है। इनकी स्कूली पढ़ाई दिल्ली पब्लिक स्कूल से पूरी हुई, जिसके बाद इन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी के हिंदू कॉलेज से अर्थशास्त्र में ऑनर्स की डिग्री ली। दिल्ली यूनिवर्सिटी के हिंदू कॉलेज से इन्होंने अर्थशास्त्र में डिग्री ली। इसके साथ ही इन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी के वंडर स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से एलएलबी भी की है। इनकी एलएलबी को लेकर बहुत सारे कानूनविदों को डाउट है, शक है, वो एक अलग बात है। नूपुर शर्मा कॉलेज के दिनों से ही राजनीति में सक्रिय रही हैं। ये मोहतरमा अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद यानी एबीवीपी के टिकट पर दिल्ली यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स यूनियन की अध्यक्ष भी चुनी जा चुकी हैं। ये महोदया भाजपा की युवा शाखा की राष्ट्रीय कार्यकारी समिति की सदस्य, भारतीय जनता युवा मोर्चा की राष्ट्रीय सह प्रभारी सह मीडिया प्रभारी भी रही हैं। 2015 के दिल्ली राज्य के चुनाव आपको याद ही होंगे, याद है ना? इन मोहतरमा ने आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष और अब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और कांग्रेस नेता किरण वालिया के खिलाफ चुनाव लड़ा था और हार गई थी। इन दिनों ये मैडम दुनिया भर में चर्चा का विषय बनी हुई है। चर्चा इसलिए कि इन्होंने एक टीवी डिबेट में कुछ ऐसा बोला, कुछ ऐसा बोला, बोला क्या कहूं, कुछ ऐसा बका जिससे पूरा देश जल उठा। क्या बोला था उसे मैं और मेरी टीम चेतना मंच अपने मुंह से उच्चारित करने की हिमाकत नहीं कर सकते, ऐसा बोला था। आप सब जानते ही हैं, इनकी उस ऊल जलूल टिप्पणी से देश भर में जगह जगह बवाल हुआ, दंगे हुए, कई शहर जल उठे और दुनिया भर के देशों में हमारी जो बेइज्जती हुई, देश को जो शर्मसार होना पड़ा, वो अलग। इस मामले को इतना तूल दिया गया, इतना तूल दिया गया कि लगा पूरी दुनिया हमारे खिलाफ हो गई। कई देशों के मैसेज पे मैसेज आने लगे, कई राष्ट्राध्यक्षों ने हमारे उपराष्ट्रपति के ऑफिशियल कार्यक्रम को ऑनर करने से मना कर दिया, उनको उनका डिनर तक कैंसिल कर दिया। इन मैडम से भाजपा ने पल्ला झाड़ लिया, इन्हें पार्टी से बाहर कर दिया गया है। आज के मंथन का मुख्य बिंदु यह है कि कल हमारे देश की सबसे बड़ी अदालत यानी Supreme court की एक बेंच ने जो कहा उसका लब्बोलुबा यह है, Supreme court की बेंच का बता रहा हूं, माननीय उच्चतम न्यायालय जो हमारे कानून के रखवालों की सबसे बड़ी अदालत है, उनकी टिप्पणी का लब्बोलुबाब यह है कि इस नौटंकीबाज महिला ने जो किया है उस कार्य के लिए इस मोहतरमा को न केवल जेल में होना चाहिए बल्कि राष्ट्रद्रोह का मामला भी इसके ऊपर दर्ज होना चाहिए और आजीवन इसको सलाखों के पीछे रखा जाना चाहिए। Supreme court की बेंच ने जो कहा वो मैं आपके सामने हूबहू पढ़ देता हूं, आपको सुना देता हूं।
Supreme court की हूबहू टिप्पणी मैं आपके सामने पढ़ रहा हूं। Supreme court कहता है कि नूपुर शर्मा का बयान बेहद विचलित करने वाले हैं और हमें इन बयानों में अहंकार की बू आती है। ऐसी टिप्पणियां करना उनका काम है क्या? Question mark. इनसे पूरे देश में दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं हुई हैं। ये लोग कतई धार्मिक नहीं हो सकते हैं। ये किसी दूसरे धर्म का सम्मान नहीं करते हैं। आगे Supreme court क्या कहता है? Supreme court के सामने जो याचिका थी उसके विषय में Supreme court की बेंच कहती है, इस याचिका में भी हमें अहंकार की बू दिखाई दे रही है, अहंकार साफ झलक रहा है। नूपुर को लगता है कि वह देश के मजिस्ट्रेट से भी ऊपर है और ये सब उसने उससे बहुत छोटे हैं। फिर पढ़ता हूं, नूपुर को लगता है कि वह देश के मजिस्ट्रेट से भी ऊपर है और हम सब उनसे बहुत छोटे हैं। जब एफआईआर दर्ज हो और आप गिरफ्तार ना की जाएं तो यह आपकी ताकत को दिखाता है। उन्हें लगता है कि आप बहुत ताकतवर हैं, आपके पीछे लोग खड़े हैं और इसी वजह से वह गैर जिम्मेदाराना बयान देती रही हैं, देती रही हैं, देती रही हैं Supreme court. आगे Supreme court के उस कमरे में जिसमें कल इस विषय पर सुनवाई हो रही थी, उसका एक लाइव दृश्य है। नूपुर के वकील मनिंदर सिंह कहते हैं, मेरी मुवक्किल को जान का खतरा है। देश भर में दर्ज मामलों में पेश होने जाना उनके लिए खतरे से खाली नहीं है, इसलिए सभी मामलों को एक जगह दिल्ली में कर दिया जाए। इस पर पीठ की टिप्पणी। पीठ कहती है, उन्हें खतरा है या वे खुद देश की सुरक्षा के लिए एक बड़ा खतरा है। हमने भी टीवी की वह डिबेट देखी है, ये कहती है पीठ। फिर वकील साहब कहते हैं, वह बयान के लिए माफी भी मांग चुकी है। पिछले आदेशों में भी स्पष्ट किया गया है कि एक ही मामले की दो एफआईआर नहीं हो सकती। पीठ, वकील साहब की इस टिप्पणी पर पीठ ने क्या कहा? पीठ कहती है, माफी मांगने में बहुत देर कर दी, यानी बहुत देर कर दी हुजूर आते आते। वह भी शर्त के साथ माफी, यह कहते हुए कि धार्मिक आस्था आहत हुई है तो मैं माफी मांगती हूं।
उन्हें तो टीवी पर ही तुरंत पूरे देश से उसी समय माफी मांग लेनी चाहिए थी जब उन्होंने वो घटिया टिप्पणी की थी। फिर वकील साहब कहते हैं, नूपुर पार्टी की प्रवक्ता हैं, उनके गैर इरादतन बयान बहस का हिस्सा थे। पीठ कहती है, आप किसी पार्टी के प्रवक्ता हैं तो आपके पास कुछ भी बोलने का लाइसेंस हो जाता है। बहस का दुरुपयोग हुआ था, उन्हें सबसे पहले एंकर पर एफआईआर करानी, यदि बहस का दुरुपयोग हुआ था तो उन्हें सबसे पहले एंकर पर एफआईआर करानी चाहिए थी, ऐसा पीठ कह रही है। फिर वकील साहब कहते हैं, नूपुर ने सिर्फ अन्य वक्ताओं की ओर से शुरू गई शुरू की गई बात का जवाब दिया था। वहां एक ही समुदाय के लोगों के बीच गंभीर मुद्दे पर बहस हो रही थी। शर्मा का बयान उसी संदर्भ में था। पीठ कहती है, आखिर वह बहस हो किस लिए रही थी? क्या उसका कोई एजेंडा था? और उन्होंने ऐसा विषय ही क्यों चुना? एजेंडे को बढ़ावा देने के अलावा टीवी चैनलों के पास और दूसरा काम ही नहीं है, यह भी पीठ कह रही है। जो मैं बार बार कहता हूं कि टीवी चैनल्स की स्क्रीन पर बैठ करके जो भोंडापन रोज रोज रात दिन होता है वो बहुत निंदनीय है, देश के लिए घातक है। यह है टिप्पणी। और इतना ही नहीं, वकील साहब आगे कहते हैं, नूपुर जांच में दिल्ली पुलिस का सहयोग कर रही है, वह कहीं भाग नहीं रही है, बस चाहती है कि मुंबई, हैदराबाद, नागपुर से और जम्मू कश्मीर तक से उनके खिलाफ इस मामले में दर्ज एफआईआर एक ही जगह स्थानांतरित हो जाएं, यानी ट्रांसफर हो जाएं। इस पर जो पीठ ने टिप्पणी की है वही बात मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं। वकील जब ये कहता है, Nupur Sharma का वकील साहब मनिंदर सिंह जी, कि उनके सारे मुकदमे एक ही जगह सुने जाएं, वो कहीं भाग नहीं रही हैं, दिल्ली पुलिस जांच कर चुकी है, तो पीठ की टिप्पणी सुनिए। दिल्ली पुलिस ने अब तक क्या किया है? हमारा मुंह ना खुलवाइए, जज साहब कह रहे हैं, हमारा मुंह ना खुलवाइए। दिल्ली पुलिस ने तो आपके लिए रेड कारपेट बिछा दी है। एफआईआर के बाद गिरफ्तारी होती है, हर एफआईआर में गिरफ्तारी होती है, लेकिन दिल्ली पुलिस नूपुर को छूने की हिम्मत तक नहीं कर पाई। छोटी मोटी एफआईआर्स में रोज गिरफ्तारी आप देखते हैं ना, पीठ वही दोहरा रही है। हमारे लर्निड न्यायाधीश वही दोहरा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि दिल्ली पुलिस ने अब तक किया क्या है इस केस में, हमारा मुंह मत खुलवाइए। दिल्ली पुलिस ने तो आपके लिए रेड कारपेट बिछा दी होगी। एफआईआर के बाद गिरफ्तारी होती है, लेकिन दिल्ली पुलिस नूपुर को छूने की हिम्मत तक नहीं कर पा रही है।
कितना दुखद है। सुना आपने ये टिप्पणी हमारे देश की महान Supreme court की है। हमारे कानून के रक्षक यानी हमारे Supreme court के दो जजों ने अपनी टिप्पणियों में जो कहा उससे साफ है कि नौटंकीबाज Nupur Sharma को राष्ट्रद्रोह के केस में अंदर होना ही चाहिए। किंतु जय हो, जय हो हमारे तथाकथित सिस्टम की, इस मैडम मैडम को जेल भेजना तो दूर, उल्टे उसे वीवीआईपी बना दिया गया है। वीवीआईपी की तरह सुरक्षा दी गई है। उसके आगे पीछे तमाम चेले चमेले चमचे चमचियां टहल रहे हैं। अब देखना यह है कि क्या Supreme court की टिप्पणी के बाद हमारा सिस्टम कुछ करता है या सब कुछ यूं ही चलता रहेगा और देश यूं ही जलता रहेगा। इस विषय में सोचना जरूर, जरूर सोचना। मैं लगातार आपसे यही निवेदन करता हूं कि आप जनता जनार्दन यदि ठीक से सोचेंगे, ठीक से रिएक्ट करेंगे, ठीक से अपना फर्ज निभाएंगे, तो हम लोकतांत्रिक व्यवस्था में रहते हैं, हम अपने देश को बचा लेंगे। नहीं तो कल कोई दूसरी Nupur Sharma, फिर कोई तीसरी शर्मा और परसों कोई चौथा शर्मा या वर्मा, जाति से मेरा मतलब नहीं है, कोई फिर आएगा, फिर दंगा कराएगा, ये देश फिर जलेगा, हम फिर शर्मसार होंगे। आज बस इतना ही। अपना और अपनों का खूब ख्याल रखना, आनंद में रहना, देश के बारे में जरूर सोचते रहना। आपके भीतर बैठे परमपिता परमात्मा को प्रणाम करता हूं, मेरा प्रणाम स्वीकार करें। नमस्कार।